Hello friends, welcome back. I hope all are doing well. Friends, बात करेंगे yes bank share के बारे में। आप सबको पता है कि बहुत सारे एनालिस्ट इसको सेल करने का सजेशन दे रहे हैं, बट मैं आपको समझाऊंगी कि आपको सेल क्यों नहीं करना है। आपको इसके अंदर का जो खेल चल रहा है वो आपको प्रॉपरली समझना चाहिए, तब आप समझ पाएंगे कि ये शेयर आपको आगे फ्यूचर में क्या रिटर्न दे सकता है। तो फ्रेंड्स, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। चैनल को फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब। फ्रेंड्स, इस टाइम पे जो करंट प्राइस चल रहा है yes bank का वो है 12.85। फ्रेंड्स, बहुत बड़ी-बड़ी बिग डील्स हो रही हैं, बहुत सारा माल खरीदा जा रहा है, बहुत हाई वॉल्यूम में क्वांटिटी परचेज हो रही है। तो समझेंगे कि ऐसा क्यों हो रहा है। फ्रेंड्स, आपको पता है लास्ट थ्री डेज से मार्केट ने बाउंस बैक किया है, मार्केट में एक पॉजिटिविटी दिख रही है और एक पॉजिटिव माहौल बनता हुआ दिख रहा है। फ्रेंड्स, एमके ग्लोबल ने सेल का target दिया है yes bank में और जो target दिया है वो टेन रुपीज़ का है। लेकिन फ्रेंड्स, इसके बावजूद भी एक बहुत बड़ी खरीदारी देखने को मिल रही है। बहुत बड़े-बड़े बिग फंड हाउस अच्छी खरीदारी कर रहे हैं। तो इसका रीज़न हमें जानना है कि ये क्यों होगा और हमें क्या करना है। फ्रेंड्स, जितने बड़े-बड़े एफ आई आईज हैं, डी आई आईज हैं, उन्होंने अपनी होल्डिंग बढ़ाई है। तो आप लोग जो रिटेलर्स हैं उन्हें इस टाइम पे इस शेयर को सेल नहीं करना। अभी जैसे कि मार्केट में माहौल आया था नेगेटिविटी का यूक्रेन एंड रशिया की वॉर से, उस टाइम पे सारी मार्केट नीचे गिरी। तो इस टाइम पे आपको एक मौका मिल रहा है इस शेयर को एक अच्छे प्राइस में buy करके होल्ड करके रखने का। मैं आपको बताती हूँ कि एफ आई एस की इसमें होल्डिंग है twelve percent, D I I S की है forty five percent and others जो पब्लिक है वो फोर्टी टू परसेंट है। तो फ्रेंड्स, अगर आप इस शेयर को सेल कर दोगे तो ये आप तो पब्लिक इसमें, अ, पब्लिक परसेंटेज कम दी जाएगी और जो बिग बिग फंड हाउस है वो इस शेयर को परचेज कर रहे हैं, क्योंकि उन सबको पता है कि ये शेयर आगे एक बहुत बड़ा मल्टीबैगर रिटर्न देगा। फ्रेंड्स, म्यूचुअल फंड्स भी इसमें इंटरेस्टेड है, म्यूचुअल फंड्स की भी इसमें होल्डिंग है zero point seven three percentage की। तो फ्रेंड्स, अगर आप कोई पेनी स्टॉक buy करना चाहते हैं तो बेस्ट टाइम है इस, इस शेयर में अपना कुछ अमाउंट लगाने का, क्योंकि फ्यूचर में ये आपको एक बहुत बड़ा रिटर्न देगा। ये जो yes bank है ये अपना एनपीए भी लगातार कम कर रही है। तो फ्रेंड्स, गवर्नमेंट का भी इसको सपोर्ट है। अगर आप कुछ अमाउंट किसी पेनी स्टॉक में, स्ट्रॉन्ग बैंकिंग सेक्टर के किसी पेनी स्टॉक में लगाना चाहते हैं तो yes bank एक अच्छा शेयर माना जा रहा है, क्योंकि इसमें अदर्स की होल्डिंग्स भी बढ़ रही है। तो आपको ये शेयर जरूर कंसिडर करना चाहिए। फ्रेंड्स, कभी भी लोन लेके इन्वेस्टमेंट मत करिए। आपके पास जितना अमाउंट है उसको भी आप थोड़ा-थोड़ा करके निवेश करिए पेनी स्टॉक्स में, because penny stocks में एक ज़्यादा अमाउंट आपको कभी भी नहीं लगाना चाहिए। पेनी स्टॉक्स में आपको हमेशा थोड़ा-थोड़ा अमाउंट लगाना चाहिए, वो भी आपको साथ-साथ एवरेज करते रहना चाहिए।
तो फ्रेंड्स, जो एनालिस्ट इसमें सजेशन दे रहे हैं सेल का, लेकिन आपको बिल्कुल भी ऐसा नहीं करना, क्योंकि आप खुद समझिए कि कितना बड़ा वॉल्यूम डेली buy हो रहा है, कितनी बड़ी डील्स हो रही हैं और F I S D I S S भी इसमें अपनी होल्डिंग बढ़ा रहे हैं। तो आप समझ ही सकते हैं अगर इतना माल खरीदा जा रहा है तो प्रमोटर्स इतना सारा माल खरीद रहे हैं, तो इसका मतलब ये है कि अगर रिटेलर्स इसमें सेल कर देंगे तो वो वहाँ से परचेज कर लेंगे। तो आपको इसे होल्ड करके रखना है। इसका मैं आपको target दे देती हूँ। इसका शॉर्ट टर्म target आप कुछ ही दिनों में देखिए, ये आपको पंद्रह रुपये क्रॉस करता दिखेगा फ्रेंड। तो एक अच्छा target अगर आप लेके थोड़े दिनों के लिए चलना चाहते हैं और शॉर्ट टर्म में प्रॉफिट बुक करना चाहते हैं तो आप पंद्रह रुपये मान सकते हैं। लेकिन फ्रेंड्स, अगर आप लॉन्ग टर्म रखना चाहते हैं शेयर को तो आप हंड्रेड रुपीज़ इसे मान के चलिए, क्योंकि सिचुएशन हो, ठीक होती दिख रही है। एनपीए भी आपको मैंने बताया कि लगातार कम हो रहा है। तो फ्रेंड्स, अगर आप थोड़ा सा अमाउंट इसमें इन्वेस्टमेंट करके रखना चाहते हैं फॉर अ गुड रिटर्न तो ये बहुत ही अच्छा शेयर है एज अ penny stock. आप सबको पता है कि ये शेयर एक अच्छी खासे अमाउंट पे था, अच्छे खासे प्राइस पे था, बट इसमें जो हुआ उसके बाद ये शेयर एक बहुत नीचे आके गिरा है। तो आपको पता है ये एक मौका भी होता है पैसे बनाने का। अगर ये इतना नीचे गिरा है तो अब आपको इसको ये ध्यान रखना है कि इसकी सिचुएशन ठीक कैसे हो रही है, इसको कितना सपोर्ट मिल रहा है गवर्नमेंट से, उसके अकॉर्डिंग अगर आप थोड़ा अमाउंट लेके इसमें अपना एक अच्छा रिटर्न बनाना चाहते हैं तो आप बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आप डेली इसको चेक करिए। मेरा आपको ये सजेशन है कि आप इसको एक बार डेली चेक करिए कि इसमें कितना वॉल्यूम लगातार बढ़ रहा है। आप खुद समझेंगे कि कितना माल डेली खरीदा जा रहा है, कितनी बिग डील्स हो रही है और जो कितने बिग फंड हाउस है वो इसमें बहुत अच्छी खासी खरीदारी कर रहे हैं। तो इससे आप समझ जाएंगे कि थोड़ा सा अमाउंट अगर आप भी इसमें इन्वेस्टमेंट करेंगे तो आप भी एक अच्छा रिटर्न कमा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगी हो तो शेयर एंड लाइक कर दीजिए एंड फ्रेंड्स चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए एंड बेल बटन को भी प्रेस कर दीजिए सो that आपसे important updates related with shares miss ना हो। फ्रेंड, अगर yes bank में फ्यूचर में कोई न्यूज़ आती है रिलेटेड टू गवर्नमेंट तो मैं आपको ज़रूर दूंगी, that's why आप बेल बटन को प्रेस कर दीजिए। लेकिन अभी जो इसका बारह के आसपास का प्राइस चल रहा है वो एक बाइंग प्राइस अच्छा माना जा रहा है मार्केट की पॉजिटिविटी को देखते हुए। फ्रेंड्स, बेल बटन को प्रेस करना इसलिए इंपॉर्टेंट है because आपको पता ही है डेली बेसिस पे कुछ ना कुछ शेयर से रिलेटेड कोई ना कोई न्यूज़ आती रहती है। फॉर एग्जांपल, अगर आपने कोई शेयर परचेज कर रखा है, आपके पोर्टफोलियो में है, बट अगर आपको उसकी न्यूज़ नहीं पता तो आप कैसे समझोगे कि आपको इसे होल्ड करना है, सेल करना है या फिर इसमें अभी आपको रुकना है या नहीं रुकना है। तो इसलिए फ्रेंड्स, न्यूज़ होना, पता होना बहुत ज़रूरी है। तो आपके पोर्टफोलियो में जितने भी शेयर्स हैं उनकी न्यूज़ जानते रहिए और दूसरे शेयर्स की भी आपको नॉलेज होनी चाहिए सो that आप इसमें कम टाइम में एक अच्छा पैसा बना सकें। Because friends, share जो होते हैं न्यूज़ बेस्ड भी वर्क करते हैं। शॉर्ट टर्म में अगर आप पैसा कमाना चाहते हैं तो आप न्यूज़ बेस्ड शॉर्ट्स में अच्छा पैसा कमा सकते हो friends. Friends, thank you so much for your support and kindly subscribe the channel. Thank you so much.